हेलो बच्चों, आज हम करेंगे पिटारा बुक की सेकंड नंबर के बुक की स्टोरी। स्टोरी का नाम है Tillu cares for the books, यानी कि टिल्लू बुक्स का ध्यान रखता है। चलिए शुरू करते हैं। टीचर बोलती हैं, hello kids, let us take a book and read. Hello बच्चों, चलो एक बुक निकालते हैं और पढ़ते हैं। रीड मतलब पढ़ना। बिल्लू बोला, I like this drawing, I will take out this page. इसका मतलब I like this drawing मतलब बिल्लू को ये ड्राइंग पसंद आ गई और बिल्लू बोलने लगा, मैं इस पेज को फाड़ लूंगा। टिल्लू बोला, stop stop, don't tear the page. Tillu बोलने लगा, अरे रुको रुको, पेज को मत फाड़ो, डोंट टीयर द पेज. लेकिन बिल्लू क्या बोलता है, I always keep drawings with me. मैं अपनी सारी ड्राइंग्स जो मुझे अच्छी लगती हैं अपने पास रखता हूँ। Always keep drawings with me. फिर क्या हुआ? फिर उसको टिल्लू ने बोला, please don't tear the page, please page को मत फाड़ो। अब उसने उससे रिक्वेस्ट करी, प्लीज बोल के मना किया, लेकिन फिर भी बिल्लू क्या बोला? बिल्लू बोला, I don't care, मैं परवाह नहीं करता। I want the drawing, मुझे तो ड्राइंग चाहिए। उसके बाद क्या हुआ? टिल्लू ने बोला, ओ no, give it here Billu please. देखो टिल्लू ने पेज फाड़ लिया था और वो पेज टिल्लू ने उससे वापस मांग लिया। बोला, give it here Billu please, मुझे दे दो। और देखो उसके बाद टिल्लू ने वो पेज बुक में वापस टेप से चिपका दिया। यह देख के टीचर क्या बोलती हैं? टीचर बोली, वेल डन टिल्लू, आपने बहुत अच्छा काम किया Tillu. I am proud of you, मुझे तुम पर बहुत गर्व है। उसके बाद टीचर ने एक और बात बोली, एवरीवन क्लैप फॉर टिल्लू, सब बच्चे टिल्लू के लिए ताली बजाओ। He takes care of books, वो किताबों का ध्यान रखता है। उसके बाद बिल्लू ने भी टिल्लू से एक बात कही, thank you, I will not tear any pages again. Thank you मुझे इतनी अच्छी बात सिखाने के लिए। I will not tear any pages again, मैं दोबारा पेजेस नहीं फाड़ूंगा। I will care for books, मैं बुक्स का यानी किताबों का ध्यान रखूंगा। ये कहानी अब खत्म हो गई। ऐसी और कहानियों के लिए हमारे चैनल PadhoIndia को सब्सक्राइब करें।